गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज इस वीडियो में हम object oriented programming through C plus plus C S तीन सौ दो का स्पेशल एग्ज़ाम 2016 का पेपर का सॉल्यूशन हम देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, a function defined inside a class. एक क्लास के अंदर जितने भी फंक्शंस डिफाइन किए जाते हैं उनको हम मेंबर फंक्शन बोलते हैं। जितने भी फंक्शंस है एक क्लास के अंदर हैं वो सारे मेंबर फंक्शन होंगे उस क्लास के। A constructor with no arguments, ऐसा कंस्ट्रक्टर जिसमें कोई आर्ग्यूमेंट नहीं होता है उसको हम डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर बोलते हैं। कंस्ट्रक्टर भी एक मेंबर फंक्शन ही होता है क्लास का। डिफरेंस इतना होता है कि उसका नाम है फंक्शन का, वो उस क्लास का नाम है वही रहेगा। जैसे क्लास का नाम है एनिमल, तो एनिमल नाम से जो फंक्शन होगा उसको हम क्या बोलेंगे, कंस्ट्रक्टर। और ऐसा कंस्ट्रक्टर जिसमें एक भी आर्ग्यूमेंट नहीं पास कर रहे हैं वो होता है डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर। और ये कंस्ट्रक्टर है वो जब उस एनिमल क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली कॉल होगा। Question number three, the process of deriving a class from another derived class. एक ऑलरेडी डिराइव्ड क्लास से एक और क्लास डिराइव कर रहे हैं उसको बोलते हैं मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। सबसे ऊपर होती है बेस क्लास, पेरेंट क्लास, उससे फिर उसकी चाइल्ड क्लास बोलते हैं, तो उसको चाइल्ड क्लास को डिराइव्ड क्लास भी बोलते हैं। क्वेश्चन में लिखा है कि deriving class from another derived, पहले से चाइल्ड क्लास उसका एक चाइल्ड क्लास और, ठीक है, तो उसमें पेरेंट क्लास हो गई, फिर चाइल्ड क्लास और उसकी चाइल्ड क्लास और, इस तरह से ये मल्टी लेवल इनहेरिटेंस हो गया। Question number four, the default access specifier for the class member is. Default access specifier मतलब अपने पास तीन एक्सेस स्पेसिफायर होते हैं, पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड। पब्लिक है उसमें पब्लिक में कोई भी एक्सेस कर सकता है, प्राइवेट के अंदर कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता उस क्लास के अलावा, और प्रोटेक्टेड में सिर्फ उसकी चाइल्ड क्लासेज है वो एक्सेस कर सकती है। तो डिफ़ॉल्ट का मतलब जब हम स्पेसिफाई नहीं करें, पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड कुछ भी नहीं लिखें तो क्या माना जाएगा, कुछ भी नहीं लिखेंगे तो डेटा मेंबर्स या फंक्शन मेंबर्स हैं वो प्राइवेट माने जाएंगे। इसका मतलब उनको उस क्लास के अलावा और कोई एक्सेस नहीं कर पाएगा। Question number five, an exception is caused by. Exception है वो क्या होता है? तो एक्सेप्शन क्या होता है? एक रन टाइम एरर होती है। दो टाइप की एरर्स होती है प्रोग्रामिंग में, कंपाइल टाइम और run time. Compile time error होती है, वो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती है, जैसे आपने कोई सेमीकोलन मिस कर दिया या ब्रैकेट क्लोज करना भूल गए या स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, तो इस टाइप की जो एरर्स होती है वो कंपाइल टाइम पर पकड़ में आ जाती है। लेकिन कुछ एरर्स होती है वो ग्रामर में कोई मिस्टेक नहीं है, आपका प्रोग्राम एकदम सही लिखा हुआ है, लेकिन जैसे एक एग्जांपल देते हैं, डिवाइड करने का आपने प्रोग्राम बनाया और उसमें यूजर है उसने डिवाइड करते टाइम जो पास किया ए डिवाइड बाई बी, तो बी की वैल्यू है वो अगर उसने जीरो कर दी तो किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करेंगे तो आउटपुट आता है इनफाइनाइट। अब कंप्यूटर के अंदर इनफाइनाइट नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, इसलिए वहाँ पर एक्सेप्शन आ जाता है। तो रन टाइम एरर्स होते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एक्सेप्शन। सिक्स्थ क्वेश्चन है, सी प्लस प्लस में जेनेरिक फंक्शंस हैं उनको यूज करने के लिए कौन सा कीवर्ड काम में लेते हैं? तो जेनेरिक फंक्शंस या जेनेरिक क्लासेस होती है उनको काम में लेने टेम्पलेट, टेम्पलेट काम में लेते हैं। अब जेनेरिक फंक्शंस और जेनेरिक क्लासेस ऐसी चीज़ें हैं जिसमें किसी भी टाइप का डेटा है वो हम यूज कर सकते हैं। जैसे फंक्शंस की ओवरलोडिंग करते हैं तो फंक्शंस की ओवरलोडिंग में क्या होता है कि अगर दो ही आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं पर दोनों अगर इंट पास कर रहे हैं तो अलग फंक्शन बनाना पड़ेगा और फ्लोट कर रहे हैं तो अलग बनाना पड़ेगा। मतलब अपने को क्या करना है, मान लो दो नंबरों को जोड़ना है तो हम काम तो वही कर रहे हैं, जोड़ने का ही कर रहे हैं, लेकिन एक में क्या कर रहे हैं, दो इंटीजर को जोड़ रहे हैं और एक में दो फ्लोट को जोड़ रहे हैं। तो उसके लिए सिर्फ हमने डेटा टाइप चेंज हुआ है और हमें क्या फंक्शन दोबारा बनाना पड़ता है, तो कोडिंग करनी पड़ती है बार बार। लेकिन जेनरिक फंक्शंस में क्या करते हैं, हम एक ही फंक्शन बना देंगे, उसी फंक्शन से हम दो इंटीजर्स को भी जोड़ सकते हैं, दो फ्लोट को भी जोड़ सकते हैं। तो हमें क्या होता है कि ज़्यादा कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इससे। तो इसलिए हम जेनरिक फंक्शंस और जेनरिक क्लासेज काम में लेते हैं और इसके लिए एक कीवर्ड होता है टेम्पलेट, वो काम आता है। सेवन्थ क्वेश्चन है, a C plus plus program statement can be commented using. C plus plus program है उसमें सिंगल लाइन कमेंट भी होता है, double slash and multi line comment भी होता है, स्लैश स्टार और बीच में जो कमेंट्स है वो आ जाएंगे और फिर लास्ट में जब स्टार स्लैश करेंगे तो क्लोज हो जाएगा कमेंट। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सी प्लस प्लस में एक्सेस स्पेसिफाइड नहीं है? तो सी प्लस प्लस में हमें पता है तीन तरह के एक्सेस स्पेसिफायर होते हैं, public, private, protected. Internal, internal नाम का कोई access specifier C plus plus में नहीं होता है। A loop containing other loop is, एक लूप के अंदर जब दूसरा लूप होता है उसको बोलते हैं नेस्टेड लूप। लूप के अंदर लूप उसको बोलेंगे nested loop.
Run time polymorphism is achieved by, तो सी प्लस प्लस के अंदर रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म है वो वर्चुअल फंक्शन को यूज करके अचीव की जाती है। Less than less than operator, तो लेस देन ऑपरेटर हम काम में लेते हैं सी आउट के साथ में, C out less than less than और जो भी प्रिंट करवाना है वो स्ट्रिंग। तो इसको less than less than symbol को हम बोलते हैं स्ट्रीम इंसर्शन ऑपरेटर। वैसे ये लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर होता है और लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर की हमने क्या की है, यहाँ पर ओवरलोडिंग की है, ऑपरेटर ओवरलोडिंग की है। तो लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर के काम में भी आता है less than less than symbol और स्ट्रीम इंसर्शन ऑपरेटर के काम में भी आता है। ए डिस्ट्रक्टर टैक्स, डिस्ट्रक्टर जैसे कंस्ट्रक्टर होता है, जब ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है तो कंस्ट्रक्टर कॉल होता है, और जब ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय होता है तब डिस्ट्रक्टर कॉल होता है। तो डिस्ट्रक्टर का याद रखना, डिस्ट्रक्टर का नाम तो वही रहता है जो कंस्ट्रक्टर रहता है, नाम वही रहता है, लेकिन इसमें आर्ग्यूमेंट्स कभी भी पास नहीं होता है, जीरो आर्ग्यूमेंट लेता है destructor. Function overloading in C plus plus is, तो फंक्शन ओवरलोडिंग होती क्या है? फंक्शन ओवरलोडिंग का मतलब है multiple functions with the same name, उनका नेम तो सेम रहेगा और मल्टीपल फंक्शंस रहेंगे, दो या दो से ज़्यादा फंक्शंस, तो उसको बोलेंगे हम overloading. What do you mean by exception specification? Exception specification क्या होता है? एक्सेप्शन जब स्पेसिफाई कर दिया जाता है तो फंक्शन है वो एक लिमिटेड एक्सेप्शन ही थ्रो कर पाता है। A function is limited to throwing only a specified list of exception. जो हमने लिस्ट स्पेसिफाई कर दी है वो एक्सेप्शन ही थ्रो कर पाएगा कोई फंक्शन, तो A option is correct option. Question number 15 है, which of the following is not the feature of object oriented programming. Object oriented programming है उसके फीचर होते हैं डेटा एनकैप्सुलेशन। डेटा एनकैप्सुलेशन का मतलब है कि जो भी डेटा है या फंक्शंस है वो क्लास के अंदर होते हैं, सब कुछ एक कैप्सूल होता है, कैप्सूल के अंदर सब कुछ होता है, वैसे ये कैप्सूल बन जाती है क्लास और उसके अंदर सब कुछ होता है, उसको बोलते हैं डेटा एनकैप्सुलेशन। सेकेंड है इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस है वो बेस क्लास होती है, फिर उसकी डिराइव्ड क्लास बनती है, पेरेंट क्लास और फिर उसकी चाइल्ड क्लास, तो ये इनहेरिटेंस होती है। इनहेरिटेंस को यूज करते हैं हम कोड को रीयूज करते हैं, एक कोड को बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, उस कोड को रीयूज किया जा सकता है इनहेरिटेंस को यूज करते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब है, पॉलीमॉर्फिज्म दो तरह से होती है, फंक्शन ओवरलोडिंग और ओवरराइडिंग। फिर ओवरलोडिंग वो भी फंक्शन ओवरलोडिंग और ऑपरेटर ओवरलोडिंग। पॉलीमॉर्फिज्म, पॉली का मतलब एक से ज़्यादा, मॉर्फिज्म का मतलब रूप। तो जैसा कि फंक्शन ओवरलोडिंग में हमने देखा कि नाम तो एक ही है फंक्शन का, लेकिन वो अलग-अलग काम कर रहे हैं।
वो होती है पॉलीमॉर्फिज्म। तो ये तीनों डेटा एनकैप्सुलेशन, इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म, तीनों ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के फीचर्स हैं। तो option D is correct option. Question number sixteen, which of the following is not a manipulator. तो सी प्लस प्लस के अंदर मैनिपुलेटर होता है एंड एल, फ्लैश और hex. C L R S C R है वो फंक्शन होता है क्लियर स्क्रीन फंक्शन। तो C L R S C R है वो एक फंक्शन है, ये मैनिपुलेटर नहीं है। एंड एल हम काम में लेते हैं लाइन ब्रेक करने के लिए, नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए। हैक्स, हैक्स काम में लेते हैं हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए। फ्लश, फ्लश करने के लिए काम में लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन है, which of the following operator can not be overloaded. तो ऑपरेटर्स की ओवरलोडिंग करते हैं तो उसमें कुछ ऑपरेटर्स हैं जिनको ओवरलोडिंग हम नहीं कर सकते। तो इसमें कोलन है और कोलन कोलन दो बार आ गया बी ऑप्शन में, इसको बोलते हैं स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर। तो स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर है वो भी ओवरलोडिंग नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, आउटपुट पूछा इस प्रोग्राम का। तो इस प्रोग्राम में सिंपल सा एक प्रोग्राम है और इसमें जो ए टाइप का वेरिएबल है इंटीजर, उसको दो बार हमने डिफाइन किया है। एक तो मेन से ऊपर बाहर की तरफ, तो ये तो ग्लोबल वेरिएबल बन जाएगा, एक मेन फंक्शन के अंदर। मेन फंक्शन के अंदर जो इंटीजर है वो एक लोकल वेरिएबल है, तो उसका स्कोप है वो फंक्शन के अंदर तक ही रहेगा। तो हमने पहले ए को प्रिंट कराया सी आउट में, तो जो फंक्शन के अंदर है मेन के अंदर ए इक्वल टू ट्वेंटी, तो ट्वेंटी वैल्यू आ जाएगी। फिर कैस्केडिंग की less than less than symbol, फिर scope resolution A. Scope resolution A लिखने का मतलब है जो वॉइड मेन के ऊपर लिखा हुआ ए इक्वल टू टेन, उसको एक्सेस करेगा ग्लोबल वेरिएबल को। तो ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू है टेन, तो ट्वेंटी और ten, C option correct option. Question number nineteen है, which stream class is use to both read and write on files. तो कौन सी स्ट्रीम क्लास है जो रीड और राइट दोनों कर सकती है फाइल्स पर, तो वो होती है एफ स्ट्रीम। एफ स्ट्रीम है वो दोनों काम कर सकती है। If stream करेगी इनपुट के लिए, ऑफ स्ट्रीम करेगी आउटपुट के लिए। तो if stream input, input का मतलब राइट करना, ऑफ स्ट्रीम मतलब आउटपुट रीड करना। Question number twenty, while overloading binary operator using member function the number of arguments required. तो बाइनरी ऑपरेटर होता है, बाइनरी ऑपरेटर का मतलब होता है वो दो ऑपरेंड लेगा, तो हमेशा दो आर्ग्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी अगर इसको ओवरलोड करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन सी सही है। Question number twenty one, which of the following concepts means wrapping up of data and functions together. तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज का कौन सा ऐसा कंसेप्ट है कि डेटा और फंक्शंस दोनों को रैप अप करता है, तो वो होता है एनकैप्सुलेशन। एक क्लास होती है वो कैप्सूल की तरह होती है और उसके अंदर डेटा और मेंबर्स दोनों रैप अप किए होते हैं, पैक किए होते हैं अंदर।
Which of the following statements regarding inline function is correct? Inline function हम क्यों यूज में लेते हैं? तो इनलाइन फंक्शन है, ऑप्शन ए है इट स्पीड्स अप एग्जीक्यूशन, ये एग्जीक्यूशन की स्पीड बढ़ाता है। And it increase the code size, इससे कोड की साइज भी बढ़ती है। अब इनलाइन फंक्शन होता क्या है? इनलाइन फंक्शन कुछ नहीं होता, एक फंक्शन ही होता है। लेकिन नॉर्मली हम फंक्शन को कॉल करते हैं तो क्या होता है कि जहाँ से हमने कॉल किया है वहाँ से कंट्रोल है वो ट्रांसफ़र हो जाता है जहाँ पर फंक्शन की कोडिंग लिखी हुई है, और फिर वहाँ से फंक्शन एग्जीक्यूट होता है और जो रिटर्न करता है तो वो रिटर्न वाली वैल्यू वापस जहाँ पर कॉल किया था वहाँ पर वापस कंट्रोल ट्रांसफ़र होता है। तो कंट्रोल एक बार तो फंक्शन तक पहुँचता है, फिर वापस रिटर्न होके वहाँ पर, तो कंट्रोल ट्रांसफ़र होता है उसमें। लेकिन जब जिस फंक्शन को कॉल किया गया है उसकी बॉडी बहुत छोटी है, उसमें कोड बहुत छोटा है, उसके अंदर एक या दो लाइन का है, तो हमें जो कंट्रोल दो बार ट्रांसफ़र करना पड़ रहा है उसके अंदर काफ़ी इसमें टाइम ख़राब हो रहा है। तो उसको टाइम को सेव करने के लिए हम उसको इनलाइन फंक्शन बनाते हैं। इनलाइन फंक्शन बनाते क्या होता है कि हमें कॉल करते टाइम उसको कंट्रोल ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो जहाँ पर कॉल किया है वहाँ पर वो बॉडी उसकी पहुँच जाएगी, उस फंक्शन की वो बॉडी रिप्लेस हो जाएगी। तो उससे हमारी जो स्पीड है वो फास्ट हो जाएगी क्योंकि हमें कंट्रोल ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ रहा है। लेकिन इससे दिक्कत ये हो रही है कि वो जहाँ पर कॉल किया वहाँ पर रिप्लेस क्या हो गई, उसकी बॉडी आ गई पूरी पूरी, तो वो कोड की साइज़ बढ़ जाएगी। Question number twenty three, which of the following header file includes definition of C in and C out? तो सी इन और सी आउट की जो डेफिनेशन होती है आई ओ स्ट्रीम डॉट एच के अंदर होती है। D option is correct option. Question number twenty four, निम्न में से कौन सा एरे डिक्लेरेशन वैध है? तो एरे कैसे डिक्लेयर करते हैं सी प्लस प्लस के अंदर? तो ऑप्शन बी सही है, इसमें फ्लोट डेटा टाइप, फिर नेम और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसकी साइज। सिंपल सा है, एरे कैसे करते हैं? एरे क्या होता है? कलेक्शन होता है सेम टाइप के डेटा का। तो फ्लोट वेरिएबल बनाते हैं, फ्लोट वेरिएबल कैसे बनाते हैं? फ्लोट और जैसे एवरेज बनाया तो एवीजी, और एवीजी क्या लेगा? सिर्फ एक वैल्यू लेगा। अगर हमें चाहिए पाँच वैल्यू तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर पाँच लिख देंगे। तो ये सिंपल सा तरीका है। डेटा टाइप, उसका एरे का नाम और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसकी साइज। तो बी ऑप्शन करेक्ट हो गया ट्वेंटी फोर का। Question number twenty five, a friend function has access to all members of the class for which it is friend. तो एक फ्रेंड फंक्शन होता है, वो एक क्लास के सारे मेंबर्स फंक्शंस को एक्सेस कर सकता है जिसका वो फ्रेंड है। तो इसमें प्राइवेट, पब्लिक, प्रोटेक्टेड सब टाइप के जो मेंबर हैं उनको वो फ्रेंड फंक्शन एक्सेस कर सकता है।
तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव हो गया, all of the above. What is the purpose of abstract class? Abstract class का पर्पज क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट क्लास का पर्पज होता है to provide an appropriate base class to be inherited by other classes. तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास का पर्पज ये है कि एक अप्रोप्रिएट बेस क्लास बना के देते हैं जो इनहेरिट की जा सके दूसरी क्लासेज से। अब एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्या होती है? एब्स्ट्रैक्ट क्लास के अंदर क्या होता है कि फंक्शन होता है, उनको डिक्लेयर करके छोड़ देते हैं, उनकी डेफिनेशन नहीं लिखते हैं, तो वो एब्स्ट्रैक्ट क्लास हो जाती है। Operator overloading is, operator overloading क्या होता है? Giving new meaning to existing C plus plus operator. A option is correct option. Operator overloading क्या होता है कि ऑपरेटर तो वही होता है, लेकिन वो अलग अलग जगह पर अलग अलग काम करता है। जैसे हमने लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर देखा था तो उसको हम सी आउट के साथ में भी काम में ले रहे थे। वैसे प्लस ऑपरेटर तो प्लस ऑपरेटर से हम दो इंटीजर्स को जोड़ सकते हैं, फ्लोट को जोड़ सकते हैं और उसको साथ में दो स्ट्रिंग्स हैं उनको कॉन्केट करने के भी काम में ले सकते हैं। Question number twenty eight, if we create a file by ifstream then the default mode of file. अगर if stream से करेंगे तो डिफॉल्ट मोड क्या होगा फाइल का? तो फाइल के मोड्स होते हैं कि इनपुट मोड है, रीड मोड है या राइट मोड है। तो जब if stream करेंगे तो आईओस स्कोप रिजोल्यूशन इन, ये उसका मोड रहेगा। इनका मतलब हो गया राइट मोड में हो गई वो। और आउट मोड होता, ऑफ स्ट्रीम होता तो आउटपुट मतलब read. Question number twenty nine, which when the access specifier of the base class in the derived class definition is public, the base class is. तो जब एक्सेस स्पेसिफायर है बेस क्लास का, उसको जब डिराइव कर रहे हैं उस टाइम पर पब्लिक लिया है, तो बेस क्लास है वो पब्लिकली इनहेरिटेड की जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, which keyword is used to check exception in the block of code. तो कौन सा ब्लॉक आता है जिसके अंदर एक्सेप्शन को हम चेक करते हैं? तो ट्राई ब्लॉक। ट्राई ब्लॉक जिस कोड के अंदर हमें लगता है कि एक्सेप्शन आ सकता है उस कोड को हम किसमें लिखते हैं? ट्राई ब्लॉक के अंदर। जैसे ए डिवाइड बाय बी, तो हमें लगता है कि यूजर गलती से अगर बी जीरो से डिवाइड कर देगा किसी नंबर तो इन्फाइनाइट आ सकता है, एक्सेप्शन आ सकता है, तो उस कोड को हम लिखेंगे ट्राई ब्लॉक के अंदर। तो ट्राई ब्लॉक है वो चेक करेगा कि एक्सेप्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर एक्सेप्शन आ रहा है तो ट्राई ब्लॉक क्या करेगा, थ्रो you throw को यूज करते हुए उस एक्सेप्शन को थ्रो कर देगा और कैच ब्लॉक है उसको कैच करेगा और उसका जो भी सॉल्यूशन होगा प्रॉपर सॉल्यूशन उसका निकालेगा। तो ये हमने थर्टी क्वेश्चंस OBJECTIVE हैं वो डिस्कस किए हैं और ट्वेंटी ट्वेंटी में भी एग्जाम में यही पैटर्न रहेगा। शुरू के थर्टी क्वेश्चंस OBJECTIVE रहेंगे, तो स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लो। इनके अलावा भी आप ऑनलाइन देख सकते हो, जितने भी आपके सब्जेक्ट के OBJECTIVE क्वेश्चंस हैं ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रैक्टिस करो। Thank you.